नबस्कार मैं हूं महेक और आप देख रहे हैं वंदी भारत नीउस तो चले चलते हैं ताजा खबरों की ओर इसकूल के बासूं बच्चों के निवालों पर भी डाकर डाले बैठे हैं ये दबंग पिर्धान जब हमारा भारत देश करोना काल के संगट से घिरा हुआ था लोग दाने दाने का महताज हो गए थे तो वहीं पर दूसरी ओर कुछ गिराम पिर्धान बच्चों के निवाले पर डाकर डाल रहे थे उन्हें इस बात का शर्म नहीं आई कि मैं आज जो कदम उठा रहा हूँ वो कल बच्चों के लिए रोना बन जाएगा ऐसा ही मामला जन्पद अयोधिया के शिक्षा चेतर मिलकेपुर अंतरगर्द गिराम पंचाया देवन पारक का सामने आया है जहाँ पर पुर्व माध्यमिक विध्याले और उचच माध्यमिक विध्याले का मामला तब परकाश में आया जब पत्रकार की द्वारा ओचक निरिशर्ट किया गया आज सुबह नौ बजे स्कूल परिसर के अंदर जब परवेश किया गया तब देखा गया कि प्रधाना धियापक समीज सभी अधियापक बच्चो को पढ़ाते मिले बच्चे खुश थे विध्याले में कुल पंजियन संक्या परात्मिक इस्तर पर 124 और जूनियर इस्तर पर 134 है जिसमें उपसित ही देखे जाए तो उचच परात्मिक में 50 और परात्मिक विध्याले में 61 बच्चे उपसित मिले लेकिन दुख उस समय हुआ जब बच्चो स्कूल का नाम क्या है प्राथमिक विद्याले देवन पारा कंपोजिट 128 आपका शुब नाम राजिंद कुमार मिश्र राजिंद कुमार मिश्र माश्टर साहब एक बात बता है हम अभी स्कूल का निरक्षड किये हैं और चक जानकारी लिए बच्चों से जी सर तो पढ़ाय प्रणियम तो बनवाया जा रहा है लेकिन विगत अपरेल महीने से फल नहीं बटा है और मई के महीने से लगातार अभी तक जो है दूध नहीं बटा है जिसको प्रधान जी को बार-बार जो है रिक्वेश्ट भी किया गया कि यह बच्चों का हक है इसको दिया जाए लेकि इनके द्वारा मतलब कि जो दूध फल वगएरा है इन सबका जो है कोई उपलक दरी नहीं की जा रही है पिद्याले को जी पीछे के अपरेल महीने से फल नहीं बट रहा है और मई महीने से दूध नहीं बट रहा है अच्छा क्या राशन इनके द्वारा बराबर मिलता आ र पहुता हो तो लगबहाग 21 कुंतल 20 कुंतल 70 अकातर किलो करीब गेहों अभी उनके पास चावल मिलाकर के है जो बच्चों में जो है कोविड काल का बतना है अभी काल का जो जो है रासन था वो विटरन नहीं किया गया नहीं अभी वितरन नहीं हुआ है अभी वित्रण नहीं हुआ है जो अभी बटना इनके द्वारा बाटा जाना है कोटेदार द्वारा कि आज कहा जा रहा है कि हमने सारा आपकी विद्याले का राशन जो है प्रधान जी को दे दिया है केवल प्रधान जी वित्रण नहीं है हां कोटेदार ने लिख़ित विद्या है कि ये कोविर का पूर में खंड सिख्चा दिकारी महोदे को मोखी का उगत करा दिया गया था और बार बार कोटेदार और प्रधान जी से वराबर संपर्क में हूँ जैसे ही ये लोग MDM अबलेबल कराएंगे तुरंट मैं बार दूँगा जी है इस बाबत पृधान अधियापक राजेंटर कुमार मिश्रा ने बताया कि लगबग 20 कोंटल MDM गिराम पंचायत पृधान के दूआरा निगल लिया गया है पृधान अधियापक ने बताया है कि इस मामले के शिगाय जब कोटेदार को बताये गई तो उन्होंने बताया कि मेरे दूआरा कोविड-19 का जो भी MDM था वो गिराम पंचायत पृधान को दे दिया गया है वित्रार करने के लिए लेकिन गिराम पंचायत पृधान दबगई के बल पर आज तक नहीं बटवाया बच्चों का निवाला हजम करते दिखाई दे रही हैं जब उसकी मांग की जाती है तो गिराम पंचायत पृधान के द्वारा लगतार विधियाले में आकर तरह तरह की धमकी दी जाती है फिलाल क्या है पूरा मामला आप इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं में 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 देख सकता है जाती है झाल बादारे विए ग दिव्यावactor के विए तो अब रहा है वो सम्मिलेगा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है कुछ नहीं मिल रहा है अच्छा बटा कब से नहीं मिल रहा है आप लोगों को यह दो मेहने से नहीं मिल रहा है तो आपने कभी अपने टीचर से इसके शिकायत की की नहीं की नहीं की चलिए ठीक है अच्छे लोग से कुछ सवाल करनी है तो आप आगया दे तो हम कुछ सवाल जवाब कर सकते हैं बच्चे लोग यह बताओ कि पढ़ाई कैसी चल रही स्कूल में अच्छे चल रही है मास्टर साहब मारते पीटते तो नहीं पढ़ाई अच्छी करते हैं अच्छा एक बात बताओ बेटे जो सरकारी सरकार की तरफ से आप लोगों को खाने के लिए वेवस्था के गई है दूद क्क खाने का और फल फ्रूट तो वह आपको इसकूल में विद्याले मिल रही है कभी आप लोगों ने इसकी शिकायत की कि नहीं कि नहीं कि रही हूं चलिए ठीक है यह बताइए कि आप लोग कितनी क्लास के स्टुडेंट है पढ़ने वाले कि आप लोग विद्यारती है ना ठीक पेटाश सफ़ाय के लिए सफ़ाय कर्मी आते हैं कोई समस्या तो नहीं है पढ़ने में लिखने में कोई दिक्कत तकलीब मतलब क्यों समस्या है आप लोगों को बोजन नहीं मिल रहा है दो मासे फल फोल नहीं मिल रहा है हाँ इन सब चीजों की समस्या है यहाँ दो महीने असे चल लोगे आप